नमस्कार दोस्तों आज में मेरे इस यूट्यूब चैनल ओल फार्मिंग आइडियास के जरीए आप सभी मित्रों को लोकी को कुदरती की खाद की मदद से यानि की और गया निकली कैसे उगाते है यह बताने जा रहा हूं तो आप मेरे इस वीडियो में ध्यान से देखिएगा दोस्तों सबसे पहले हमें इसके प्लांट तयार करेंगे और प्लांट तयार करने के लिए सबसे पहले हमें अच्छी और्गिनिक मटिरियल वाली मित्टी को अपने बागीचे में से लेंगे यहाँ आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि मैंने मेरे गार्डन में से अच्छी वाले मिट्टी को खोळ के रखा है अब हम इस प्रक्रिया को शुरू करते हैं इस प्रक्रिया के लिए हमें कप्स चाहिए अगर आपको पोधे उगाने के लिए कप्स नहीं मिल रहे है तो आप बाजार से पानी पीने के लिए यूज होने वाले डिस्पोजिबल ग्लास खरीड ले आप इन ग्लासों में पोधे को तयार कर सकते हैं इससे आपका खर्च भी कम आएगा अब हमें इस मिट्टी को मैं यहां बता रहाँ उस तरह तोड़ लेना है यह काम हमें हमारे हाथों से ही करेंगे मिट्टी में अगर कंकर पत्थर हो तो हमें निकाल देने है और मिट्टी को बारिक कर लेना अब इस बारिक मिट्टी को हमें इन गिलासों में भर लेना है हमें इन गिलास को पूरे नहीं भरने है हमें इसमें उपर की थोड़ी जगा तक्री बन दो सेंटिमेटर जितनी जगा को छोड़ देना है अब हमें इन में बीजो को बोना है मैं इन में मेरे पिछले सिजन के बचाए हुए ही बीजो का उप्यो करने वाला हूँ और अगर आपको लोकी के बीजो को अगले सिजन के लिए कैसे बचाते है यह जानना हो तो आप मेरा इस टोपिक पे बनाया वीडियो देख सकते है हमें इन गिलास में बीज को मध्य भाग में खड़ा रखके डाल देना है और उपर से थोड़ी मिट्टी डाल देनी है एसा हम यहां चारो गिलास में करेंगे एक एक करके चारो गिलास में बीजो को डालेंगे अब बीजो को बो देने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे हमें इन में ज़्यादा पानी नहीं डालना है मिट्टी को पूरा तरह से भिगो देना है और इन गिलास को इसी जगा रखना है जहां अच्छी सी धूप आती हो और हमें इन में हर दो से तीन दिन में पानी देना है और अगर धूप ज़्यादा हो और टेम्परेचर 32 से 34 डिगरी हो तो हमें हर रोज पानी देना है आपको एक हफ़ते में इन बीजो में से पोदे के अंकूर नजर आएंगे अब हम इन पोदों को तब तक पानी देते रहना है जब तक यह हमारे बागीचे या खेद में लगाने की साइस के नहीं हो जाता है जब हमारे यह पोदे हमारे गार्डन में लगाने के लायक हो जाए तब हमें इसको बागीचे में लगाने है हमें जब भी बागीचे में लगान है उसके दो या तीन दिन पहले हमें इनमें पानी नहीं देना है इससे क्या होगा कि जो पोदा है उसके आसपास की मिट्टी थोड़ी मजबुत हो जाए जब हमारे यह पोदे हमारे गार्डन में लगाने के लायक हो जाए तब हमें इसको बागीचे में लगाने है अब हम इन पोदों में से अच्छे वाले पोदे चून लेते हैं और उनको अपने बागीचे में प्लांट कर देते हैं इन पोदों को प्लांट करने के लिए हमें जहां भी इनको प्लांट करना हो उस जगव पे इन गिलास से दुगना गहरा या डेड़ गुना गहरा गड़ा खोड लेना है उसके बाद हमें इन गिलास को तेज चाकू या कटर की मदद से काट लेना है और हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमारे पोधे की जड़ों के आसपास की मिट्टी बिखर न जाए यहां हमने इन गिलास को काट लिया है और आप यहां इस पोधे की जड़ों को देख सकते हैं बस हमें इस पोधे को इस तरह से गड़े में लगा देना है और उसके आसपास की मिट्टी को दबा देना है उसके आसपास पानी को बहते रोकने के लिए गोला कार पाली बना लेना है और फिर उस पोधे को हमें पानी देना है इसके बाद हमें इस पोधे को चड़ाने के लिए सहारा देना होगा तो इसके लिए हमें नाइलोन की अच्छी सी मजबूट डोरी को इस तरह से पोधे से बाद के उसका दूसरा छोर हमें इस बेल को जहां चड़ाना हो वहाँ पे जाके बाद लेना है अगर हम इस प्रक्रिया को अपने खेत में प्रोफेशनल तरीके से बोना जाते हैं तो हमें दो पोधों के बीच में कम से कम 10 फिट का अंतर रखना होगा और इन पोधों को सहारा देने के लिए हमें पतली नाइलोन की डोरिया और गेलवे नाइस तार का इस्तमाल करना है हमें इसकी बेलों को कम से कम 8 से 10 फिट तक उचा चड़ाना है यहां हमारा लोकी को उगाने का ट्यूटोरल पूरा होता है यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद और नए वीडियो के लिए आप हमारा यह चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं